हेलो दोस्तों, आज मैं बात कर रहा हूं आपको iphone पर एक नया update देखने को मिल जाता है 15.7.1 का। इस update को आप अपने डिवाइस पर कैसे चेकआउट कर सकते हैं और कैसे update कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। सिंपल से आपको सेटिंग्स पर टैप करना है, जनरल पर टैप करना है। अभी अगर आप अबाउट फोन पर टैप करके वर्जन देखें तो 15.7 देखने को मिल जाता है। सॉफ्टवेयर update पर टैप करते हैं तो आपको ios 16 का नीचे update देखने को मिलता ही है, लेकिन लेटेस्ट update ios 15.7.1 देखने को मिल जाता है। ये एक update इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी update है जिसमें यहाँ पर रिकमेंड किया जाता है सभी यूजर्स को अपने डिवाइस को update करना जरूरी है, क्योंकि इसमें काफ़ी कुछ सिक्योरिटी से रिलेटेड update देखने को मिले हैं। इस पर आप अगर आप टैप करेंगे तो इसका जो चेंज लॉग है वो अगर आप देखना चाहते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाती है। Update जो है एप्पल सिक्योरिटी update है, तो इस update रिलीज किया गया था 27 अक्टूबर 2022 को, यानी कि लेटेस्ट अभी 2 से 3 दिन पहले ही। इस पर जब आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आप इसका चेंज लॉग जो है वो देख सकते हैं। इसमें यहाँ पर एप्पल न्यूक्लियर इंजन में जो इम्पैक्ट है और डिस्क्रिप्शन वगैरह इसका देख सकते हैं। इसमें जो भी चीज़ें update की गई हैं वो सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ऑडियो में भी update देखने को मिल रहा है, बैकअप में भी, फेस टाइम में भी, ग्राफिक ड्राइवर में भी और image processing, kernel, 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 model IO, PPP, Safari, WebKit, WiFi और जेड लिब, इन सभी में यहाँ पर देखने को मिलता है आपको सिक्योरिटी update, जो कि iPhone 6s और उससे नए मॉडल्स के डिवाइस के लिए देखने को मिल जाता है। तो इसलिए आपको ये update करना ज़रूरी है। आप अगर नया iPhone परचेस किए हैं तो आपको एक भी update मिस नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर सिंपल से आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर टैप करना है। इसके बाद लॉक स्क्रीन पासवर्ड आपको अपना डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर ये जो है इंस्टॉलेशन के लिए आपकी फाइल है उसे update रिक्वेस्ट करेगा और फाइल को डाउनलोड करना शुरू कर देगा। इसमें लगभग 2 से 3 मिनट का समय लगेगा। Update रिक्वेस्टेड के बाद में ये जो फाइल है वो यहाँ पर कम्प्लीटली सेव होती है आपके डिवाइस पर। और अब आपके डिवाइस पर update प्रिपेयर हो रहा है। Update डाउनलोडेड हो जाने के बाद आपको इंस्टॉल नाउ पर सिंपल से टैप कर देना है। इसके बाद ये वेरीफाइंग update करेगा और आपका डिवाइस कुछ इस तरीके से ऑफ हो जाएगा और ये बूट मोड में चला जाएगा। आपका डिवाइस 10 से 15 सेकंड अगर एप्पल लोगो नहीं दिखाता है तब भी आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। केवल आपको अपना डिवाइस update करते समय चार्जिंग पर लगाकर रखना है या फिर उसकी बैटरी 50% से ऊपर चार्ज रखनी है। और अब आपका डिवाइस फाइनली कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और आपका डिवाइस update हो चुका है।
अब अगर मैं आपको सेटिंग्स के अंदर चेकआउट कराऊं लेटेस्ट वर्जन, तो आप जनरल पर जाकर के अबाउट फोन पर टैप करेंगे, 15.7.1 देखने को मिल जाता है। इस तरीके से आप अपने एप्पल डिवाइस को अपडेटेड रख सकते हैं, क्योंकि अपडेटेड रखने से आपके डिवाइस पर किसी भी तरीके का मेलवेयर नहीं आ सकता है, इसलिए अपडेटेड रखना ज़रूरी है। भले ही आपके डिवाइस पर कितना भी अपडेट साइज बड़ा क्यों ना हो, उसे आपको अपडेट कर लेना है। मुझे इस अपडेट को अपडेट करने में पूरा समय लगभग 16 मिनट का लगा है। इस तरीके से आप भी अपने डिवाइस को अपडेट जरूर रखें। अगर कोई जानकारी चाहिए है तो आप मुझे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.